Hitler की डेथ मिस्ट्री। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी को उस मोड़ से जहां से Hitler के जर्मन एम्पायर और उसकी अपनी जिंदगी की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। साल उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक, यानी Hitler की मौत से पहले, जर्मनी और उसके साथ साथ पूरी दुनिया ने नाजीवादी क्रूरता का एक ऐसा तमाशा देखा जो पूरी दुनिया में मिसाल बन गया। आज भी जब किसी ऐसे व्यक्ति को हम देखते हैं जो अपनी बात दूसरे पर जबरदस्ती थोपने की कोशिश करता है, तो उसे हम Hitler से कंपेयर करते हैं। दूसरे विश्व युद्ध का अंतिम दौर और अप्रैल महीने की तीस तारीख साल उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई Hitler की मौत। इस घटना को घटित हुए छियासठ साल हो चुके हैं, लेकिन Hitler की मौत से जुड़े रहस्य आज भी लोगों के दिमाग को टटोलते रहते हैं। इसलिए आज के वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहना। कुछ लोग कहते हैं कि Hitler तीस अप्रैल उन्नीस सौ पैंतालीस को बचकर भाग गया था। एक थियरी ये भी कहती है कि वो अर्जेंटीना चला गया और बाकी की लाइफ वहीं पर रहा। कुछ लोग कहते हैं वो अंटार्कटिका में किसी गुप्त स्थान पर रहने लगा था। कुछ लोग कहते हैं वो स्पेन में रहता था, जबकि कुछ कहते हैं कि वो सैन डियागो में रहता था और उसकी मौत पार्किंसन डिजीज से हुई। बल्कि लोग ये भी कहते हैं कि Hitler धरती से निकलकर चांद पर चला गया और वहां के डार्क साइड पर रहता था। हालांकि मई दो हज़ार अठारह में European Journal of Internal Medicine में पब्लिश एक एनालिटिकल आर्टिकल ने कुछ हद तक इन तमाम रूमर्स पर फुल स्टॉप लगाने की कोशिश की। फ्रेंच साइंटिस्ट ने Adolf Hitler के दांतों के फ्रेगमेंट पर अपने research के आधार पर Hitler की मौत की पुष्टि की थी। इस research को लीड करने वाले फिलिप चार्लियर ने ए एफ पी को बताया कि Hitler ने साइनाइड खाने के बाद खुद को गोली मारी और वो उन्नीस सौ पैंतालीस में उसी बंकर में ही मारा गया। जिन दांतों को उन्होंने अपनी स्टडी का हिस्सा बनाया वो Hitler के ही दांत थे। अप्रैल दो हज़ार अठारह में एक इंग्लिश पब्लिकेशन में एक रशियन इंटरप्रेटर के मेमोइर्स पब्लिश हुए, जिसमें उस महिला ने बताया कि उन्हें दांतों का एक सेट संभाल के रखने के लिए दिया गया था। उनका काम था उन दांतों को Hitler के डेंटल रिकॉर्ड से क्रॉस चेक करना। टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक वो दांत Hitler के रिकॉर्ड से मैच हुए। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने रशिया की F S G secret service और रशियन आर्काइव्स के साथ उनकी टीम ने महीनों नेगोशिएट किया, जिसके चलते उन्हें दांतों और स्कल के एक पीस पर स्टडी करने की परमिशन मिल गई। उस स्कल के लेफ्ट साइड पर मौजूद होल एक गन शॉट का निशान था। साथ ही ये बात भी सामने आई, Hitler की मौत से एक साल पहले उसके स्कल की रेडियोग्राफी की गई। ये स्कल उस रेडियोग्राफी की रिपोर्ट से मैच करता था। Hitler की एलिट बॉडीगार्ड फोर्स के रोचस मिश ने हिस्ट्री चैनल को एक इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने बताया उन्होंने Hitler की डेड बॉडी देखी है और वो उसके विटनेस भी हैं, लेकिन उन्होंने Hitler को अपने आप को गोली मारते हुए नहीं देखा। ये वो समय था जब जर्मन फौजी पीछे हटने पर मजबूर हो गई और रूस की फौजें लगातार आगे बढ़ती जा रही थी। Hitler इस धोखे में था कि रूस की फौजें कभी भी बर्लिन तक नहीं पहुंचेगी और एक दिन जर्मन फौजी उन्हें हरा देंगे। लेकिन रूस की फौजों ने जब बर्लिन में एंटर किया तब उसकी सारी उम्मीदों ने जवाब दे दिया। वो अपने सबसे सुरक्षित बंकर में अपनी प्रेमिका इवा ब्राउन और कुछ वफादार साथियों के साथ चला गया। Hitler फाइनली अपनी हार को मान चुका था और उसके बाद उसे क्या करना है वो ये डिसाइड कर चुका था। Hitler मुसोलिनी की डेथ और उसकी डेड बॉडी का जो हश्र देखा था उसके बाद उसका हौसला भीतर तक टूट गया। वो नहीं चाहता था कि लोगों ने जैसा मुसोलिनी और उसकी प्रेमिका की डेड बॉडी के साथ किया वैसे ही उसके और युवा की डेड बॉडी के साथ हो। इसलिए उसने अपने लोगों को ये कहा कि उसकी डेथ के बाद उसकी डेड बॉडी को सामान सहित जला दिया जाए। Hitler की एलिट बॉडीगार्ड फोर्स में उस वक्त काम कर रहे रोसर मिश ने जब हिस्ट्री चैनल से बात की तो उन्होंने बताया जिस समय Hitler अपने उस बंकर में मौजूद था उसने अपनी प्रेमिका इवा ब्राउन से उनतीस अप्रैल को शादी की। वो अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर चुका था कि वो अपने आप को मारना चाहता है और इसका सही तरीका क्या है। डॉक्टर ने उसे बताया या तो आप साइनाइड का कैप्सूल खा लो या फिर अपने आप को गोली मार दो। रोशन ने बताया कि Hitler अपनी पत्नी के साथ उस कमरे में चला गया, साथ ही अपने लोगों को यह कहा कि कमरे में उसे कोई भी डिस्टर्ब न करे। और काफी देर बाद किसी ने कहा कि गोली चली है। सिंगल गन शॉट की आवाज आई पर दरवाजा खोलने की हिम्मत किसी की नहीं हुई। काफी देर के बाद जब भीतर से कोई हलचल प्राप्त नहीं हुई तो फिर लोगों ने दरवाजे को जबरदस्ती खोलकर अंदर जाना सही समझा। अंदर जाकर देखा एक मेल डेड बॉडी टेबल पर पड़ी थी और फीमेल डेड बॉडी सोफे पर। जानकारी के मुताबिक Hitler की प्रेमिका और पत्नी युवा ब्राउन ने साइनाइड खाकर अपनी जान दी और Hitler ने अपने आप को गोली मार ली। इसके बाद इन दोनों की डेड बॉडी को पेट्रोल के जरिए जला दिया गया। फाइनली यही Hitler का एंड था। अब सवाल ये उठता है कि जब Hitler की मौत के फैक्ट इतने क्रिस्टल क्लियर हैं तो फिर र्यूमर्स को फैलने का मौका कैसे मिला? दरअसल किसी ने भी Hitler को अपने ऊपर गोली चलाते हुए नहीं देखा। गन शॉट की आवाज के काफी देर बाद जो लोग अंदर गए, बेशक उन्होंने Hitler की पहचान की, मगर इस बात में कोई शक नहीं कि वो Hitler के आदमी थे। उन्होंने Hitler की डेड बॉडी की कोई फोटोग्राफ नहीं ली, कभी भी Hitler की डेड बॉडी प्रोड्यूस नहीं की गई। यही वो कुछ पॉइंट है जहां से Hitler की मौत रहस्यमयी हो गई और फिर धीरे धीरे ये रहस्य और गहराता चला गया और यहीं से पैदा हुई कई स्पेक्युलेटिव थ्योरी।
अर्जेंटीना में Hitler, एच डी बॉमन एक ऑथर है और उनका कहना है कि वो कभी नहीं मान सकते कि Hitler बंकर में मरा। उन्होंने हिटलर्स कैप और हिटलर्स फैट नाम से दो किताबें लिखी। इनमें से उनकी Hitler फैट छह साल की research का परिणाम थी। जुलाई उन्नीस सौ पैंतालीस में स्टालिन ने एलाइड फोर्सेस को बताया कि Hitler स्पेन या अर्जेंटीना में जा सकता है। बॉमन का मानना था कि Hitler जर्मनी से एक ही you boat में बैठा और फिर वहां से सीधा अर्जेंटीना के लिए निकल गया। Hitler की मौत की जांच एस एफ बी आई ने भी की थी, मगर उसे इस जांच में कुछ नहीं मिला, ना ही वो किसी कंक्लूजन पर पहुंचे। फाइनली साल उन्नीस सौ छप्पन में इस केस को उसने बंद कर दिया। यानी Hitler के मरने के बाद ग्यारह साल तक दुनिया की वर्ल्ड क्लास एजेंसी उसकी मौत की जांच करती रही और उसके बाद उसने वो केस बंद कर दिया। लेकिन फिर भी समय समय पर Hitler का जिक्र उसकी मौत को सस्पिशियस बनाकर लोगों के सामने ले आता है। एक मई उन्नीस सौ पैंतालीस को सारी दुनिया उस समय हैरान रह गई जब जर्मन रेडियो की तरफ से ऑफिशियली Hitler की मौत की खबर को अनाउंस किया गया। फेमस हिस्टोरियन, ऑथर और जर्नलिस्ट गेराल्ड विलियम्स का कहना था कि वो इस खबर को नहीं मानते और ये अनाउंसमेंट ही दरअसल इस बात का शक पैदा करती है कि Hitler की मौत नहीं हुई है, क्योंकि Hitler की मौत की अनाउंसमेंट उन लोगों ने नहीं की जिन्होंने Hitler की डेड बॉडी को देखा था, बल्कि Hitler की मौत की अनाउंसमेंट नाजियों की तरफ से की गई थी। उस समय जर्मन सरकार दुनिया की सबसे बड़ी प्रोपेगेंडा वाली सरकार थी। इसके ठीक दूसरे दिन यानी दो मई उन्नीस सौ पैंतालीस को सोवियत संघ की सेनाओं ने बी बी सी के एक रिपोर्टर की मौजूदगी में उस बंकर को सीज किया। उन्हें वहां पर एक डेड बॉडी मिली जो Hitler के जैसी दिखती थी, लेकिन जांच के बाद यह फैक्ट समझ में आया कि जो डेड बॉडी बरामद की गई है, देखने में वो Nazi लीडर Adolf Hitler की ही डेड बॉडी थी, लेकिन एक रिपोर्ट्स के अनुसार वो Hitler की नहीं बल्कि उसके एक बॉडी डबल की थी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय बॉडी डबल काफी संख्या में इस्तेमाल किए जाते थे। बताया जाता है जोसेफ स्टालिन के कई बॉडी डबल थे, वहीं विंस्टन चर्चिल का भी एक बॉडी डबल था और Hitler के बारे में यही कहा जाता है कि वो भी बॉडी डबल यूज किया करता था। इन तमाम सर्कमस्टेंसेस के चलते Hitler की मौत एक कॉन्स्पिरेसी बन गई, क्योंकि कोई इस बात का जवाब नहीं दे पाया कि जो डेड बॉडी मिली थी वो Hitler की थी या नहीं। अगर वो Hitler की बॉडी डबल की थी तो फिर Hitler की असली डेड बॉडी कहाँ थी? एक और थियोरी के मुताबिक Hitler का एक प्राइवेट सेक्रेटरी था, मार्टिन बारमैन। बताया जाता उसने ही कुछ ऐसा इंतजाम किया था कि जब Hitler और इवा अकेले बंकर के उस कमरे में मौजूद थे, तब उस समय वहां पर दो बॉडी डबल पहुंचे जो Hitler और इवा के बॉडी डबल थे।
और उन्हें ओरिजिनल से चेंज कर दिया गया। मार्टिन एक ऐसा व्यक्ति है जो पूरी तरह से Hitler और Nazi के लिए कमिटेड था। वो ये चाहता था कि Hitler सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सर्वाइव कर जाए, क्योंकि इसी के जरिए वो खुद को और Hitler को बचा सकते थे। इसलिए उन्होंने बॉडी डबल का रास्ता अपनाया, क्योंकि इसके जरिए वो दुनिया को ये दिखा सकते थे कि Hitler और उसकी प्रेमिका अब इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं और उनके मरने के बाद उनकी तलाश भी बंद हो जाएगी। बॉडी डबल से ओरिजिनल को बदले जाने की बात केवल मार्टिन और सेकंड चीफ हेनरिच मूलर जानते थे। ओरिजिनल बॉडी को स्विच करने के बाद बॉडी डबल को एग्जीक्यूट किया गया। इसके बाद ये सवाल और ज्यादा मजबूत हो गया, अगर Hitler की मौत नहीं हुई तो फाइनली Hitler गया कहाँ? इसे लेकर कई रूमर्स थे। कोई कहता था Hitler अंटार्कटिका में रहता है, तो कोई दुनिया की किसी और जगह में इसके होने की बात कहता था। लेकिन एक हिस्टोरियन डगलस डिस्ट्रिच ने अपने एक थीस दुनिया के सामने प्रस्तुत की। उन्होंने बताया Hitler ने अपना एक बेस साउथ पोल में बनाया और यहाँ पर करीब दो लाख आर्यंस के रहने की व्यवस्था थी। इस बेस कॉलोनी में अंडरग्राउंड हॉस्पिटल सिस्टम के साथ अंडरग्राउंड फैक्ट्री सिस्टम से लैस थी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय वाकई टनल्स पाई गई थी। जानकारी ये भी है कि उन्नीस सौ अड़तीस में Nazi की एक टीम साउथ पोल भेजी भी गई थी, जिसमें कहा गया कुछ साइंटिफिक research के चलते टीम भेजी गई थी। लेकिन इस टीम का इंचार्ज कोई और साइंटिस्ट नहीं था, बल्कि जर्मन एयरपोर्ट काची हरमन गोयरे थे। इस बारे में सूत्रों का कहना है कि जर्मनी की इस कार्रवाई के पीछे टेरिटोरियल एक्सटेंशन था, लेकिन इसे काउंटर करने के लिए डगलस के पास एक जवाब था कि उन्नीस सौ अड़तीस का एक्सपीडिशन कॉलोनी बनाने की पॉसिबिलिटीज चेक कर रहा था। Hitler की मौत से रिलेटेड कई और बातें सामने आई जो बहुत ही फनी थी। इनमें से एक तो ये थी कि Hitler चांद पर पहुंच गया था और वहां से डार्क साइड पर बंकर बनाकर रहने लगा था। किसी ने एक्सपेंड करके ये भी कहा कि Hitler एलियंस के कनेक्शन में था और वहां से उनके साथ यूनिवर्स के अननोन प्लेस पर चला गया। Hitler की मौत से रिलेटेड इस वीडियो में कौन सा फैक्ट आपको ज्यादा विश्वसनीय लगा, हमें comment करके बताना। फिर मिलेंगे नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।